नमस्कार दोस्तों, आप सबों का स्वागत है Bihar_Board_Inter_Pariksha arts itihaas के अति महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव प्रश्न। आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें, क्योंकि इतिहास में ऑब्जेक्टिव बिल्कुल इसी तरह से पूछे जाएंगे और पूछे जाते हैं। तो आइए, पहला प्रश्न है आपका, हड़प्पा सभ्यता किस युग की सभ्यता है? हड़प्पा सभ्यता किस युग की सभ्यता है? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आप ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है, कांस्य युग की। अगला प्रश्न देखिए, देखिए हड़प्पा सभ्यता किस नदी के किनारे स्थित है? तो हड़प्पा सभ्यता रवि नदी के किनारे स्थित है। डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न देखिए तीन नंबर, लोथल कहाँ स्थित है? लोथल कहाँ स्थित है? तो लोथल गुजरात में है। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है। आप सभी इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें, ऐसा प्रश्न जरूर आएगा दोस्तों आज। तो चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। मोहनजोदड़ो का उत्खनन किया गया था, तो मोहनजोदड़ो का उत्खनन किसने किया था? तो इस प्रश्न का उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है, आर डी बनर्जी। अगला प्रश्न देखिए, इंडिका के लेखक कौन है? इंडिका के लेखक कौन है? तो इस प्रश्न का उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है, मेगास्थनीज ने। अगले पांच नंबर प्रश्न है, इंडिका के लेखक कौन है? इंडिका के लेखक कौन है? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है, मेगास्थनीज। अगला प्रश्न देखिए दोस्तों, गुप्त वंश के किस शासक को भारत का नेपोलियन कहा गया है? गुप्त वंश के किस शासक को भारत का नेपोलियन कहा गया है? तो इस प्रश्न का उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है, समुद्रगुप्त को। अगला प्रश्न देखिए, प्राचीन भारत में धामा की शुरुआत किस शासक ने की थी? प्राचीन भारत में धामा की शुरुआत किस शासक ने की थी? तो अशोक ने किया था प्राचीन भारत में धामा की शुरुआत। अगला प्रश्न देखिए दोस्तों, महाभारत, महाभारत कितने दिनों तक युद्ध चला था? महाभारत का युद्ध कितने दिनों तक चला था? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही है, अठारह दिन तक। अगला प्रश्न है कि महाभारत में गंगापुत्र के नाम से किसे जाना जाता है? तो महाभारत में गंगापुत्र के नाम से जाना जाता है भीष्म को। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न देखिए, श्वेतांबर एवं दिगंबर का संबंध किस धर्म से? ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही है, जैन धर्म से। श्वेतांबर और दिगंबर का संबंध किससे है? जैन धर्म से। चलिए अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न है, चौथी बौद्ध परिषद किस शासक के काल में लागू हुई थी, यानी कि काल में हुई थी? चौथी बौद्ध परिषद किस शासक के काल में हुई थी? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही है, कनिष्क के शासन काल में हुआ था। तो अगला प्रश्न देखिए, दीन ए इलाही संबंधित है, दीन ए इलाही संबंधित है, तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है, अकबर से। अगला प्रश्न देखिए, महाभारत का अंत, सॉरी सॉरी दोस्तों, भारत का अंतिम मुगल शासक कौन था? भारत का अंतिम मुगल शासक कौन था? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका option number D Bahadur Shah Zafar. Bharat का अंतिम मुगल शासक कौन था? बहादुर शाह जाफर। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न है, रखलादास बनर्जी को मोहनजोदड़ो के अवशेष किस वर्ष मिले थे? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, बिल्कुल सही है, 1922 ईस्वी में। अगला प्रश्न देखिए, हड़प्पा किस नदी के किनारे स्थित है? हड़प्पा किस नदी के किनारे स्थित है? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी, बिल्कुल सही है, रवि नदी के किनारे है। सिंधु घाटी निवासी के को किस धातु का ज्ञात नहीं था? सिंधु घाटी निवासियों को किस धातु का ज्ञात नहीं था? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, बिल्कुल सही है, लोहा का सिंधु घाटी निवासियों को ज्ञात नहीं था, यानी कि लोहा का पता नहीं था। अगला प्रश्न देखिए, सिंधु घाटी सभ्यता में विशाल स्नानागार के अवशेष कहाँ से प्राप्त हुए हैं? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी, बिल्कुल सही है, मोहनजोदड़ो से। अगला प्रश्न देखिए, अशोक किस वंश का शासक था? तो अशोक मौर्य वंश का शासक था, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न देखिए, एलोरा के कैलाश मंदिर का निर्माण किस राज्य वंश ने करवाया था? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, बिल्कुल सही है, राजकूटों ने। अगला प्रश्न देखिए, लोथल स्थित है, लोथल स्थित है कहाँ? तो यह है गुजरात में, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न देखिए, प्रयाग प्रशस्ति की रचना किसने की थी? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, बिल्कुल सही है, हरिसेन ने, हरिसेन ने। अगला प्रश्न है, अर्थशास्त्र और इंडिका से किस राजवंश के विषय में जानकारी मिलती है? अर्थशास्त्र और इंडिका से किस राजवंश की जानकारी मिलती है? तो यह मिलती है मौर्य वंश से, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है। याद रखिएगा, अर्थशास्त्र और इंडिका से, से किस राजवंश की जानकारी मिलती है? तो मौर्य वंश से मिलती है। अगला प्रश्न देखिए, प्रसिद्ध ग्रंथ, प्रसिद्ध ग्रंथ इंडिका रचना किसने की थी? तो प्रसिद्ध ग्रंथ इंडिका का रचना किसने किया था? तो इस प्रश्न का उत्तर होगा मेगास्थनीज, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है। तो अगले प्रश्न की ओर चलते हैं दोस्तों। प्रश्न है, आप इस वीडियो को अंत तक देखें और ध्यान से देखें ताकि एग्जाम में अच्छे से आप रंगा सकते हैं सही उत्तर को। प्रश्न है, महाभारत युद्ध कितने दिन तक चला था? तो ये 18 दिन तक चला था। महाभारत की रचना किस भाषा में हुई है? तो संस्कृत भाषा में हुई है। पुराणों की संख्या कितनी है? 18 है। पुराणों की संख्या 18 है। वेद, वेद के, वेदों की संख्या कितनी है? 4 है। वेदांगों की संख्या कितनी है? 6 है, याद रखिएगा। तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा वेद पुराणों की संख्या है 18। तो चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न है, भगवान महावीर ने पार्श्वनाथ के सिद्धांत में नया क्या जोड़ा? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ब्रह्मचर्य जोड़ा था। महावीर ने पार्श्वनाथ के सिद्धांत में क्या जोड़ा था? ब्रह्मचर्य का सिद्धांत जोड़ा था। तो अगला प्रश्न देखिए, 15 नंबर प्रश्न है आपका, त्रिपिटक साहित्य है किसका? बौद्ध धर्म का। त्रिपिटक साहित्य किसका? बौद्ध धर्म का। अगला प्रश्न देखिए, तलवंडी में किस प्रसिद्ध संत का जन्म हुआ था? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा गुरु नानक का। गुरु नानक का जन्म कहाँ हुआ था? तलवंडी में। अगला प्रश्न देखिए, इब्न बतूता ने अपनी यात्रा का विवरण किस भाषा में लिखा था? इब्न बतूता ने अपनी यात्रा का विवरण किस भाषा में लिखा है? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है, फारसी भाषा में। अलबरूनी किसके साथ भारत आया था? अलबरूनी किसके साथ भारत आया था? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा मोहम्मद गजनवी के साथ आया था, मोहम्मद गजनवी के साथ आया था। तो चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न है आपका उन्नीस नंबर, इब्न बतूता किस देश के निवासी थे? इब्न बतूता किस देश के निवासी थे? तो मैक्सिको के थे, याद रखिएगा, मैक्सिको के थे इब्न बतूता। तो चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न है शेख मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह स्थित है। शेख मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह स्थित है तो कहाँ है? अजमेर में, याद रखिएगा अजमेर में शेख मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह है। अगला प्रश्न है, उत्तर भारत में भक्ति आंदोलन का आरंभ किस संत ने किया? उत्तर भारत में भक्ति आंदोलन का आरंभ किस संत ने किया? तो इस प्रश्न का उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है, रामानंद। अगला प्रश्न है, आईने ए अकबरी किसने लिखा? आईने ए अकबरी किसने लिखा? तो इस प्रश्न का उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है, अबुल फजल। अगला प्रश्न है तेईस नंबर प्रश्न है, विजयनगर साम्राज्य की स्थापना किसने की थी? विजयनगर साम्राज्य की स्थापना किसने की थी? तो दोस्तों इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा हरिहर एवं बुक्का, ये दोनों भाई थे, इन दोनों भाइयों ने मिलकर विजयनगर की स्थापना किया था। तो चलते अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न है, पुर्तगालियों ने गोवा पर कब अधिकार किया? पुर्तगालियों ने गोवा पर कब अधिकार किया? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा 1510 ईस्वी में पुर्तगालियों ने गोवा पर अधिकार किया था। तो चलते अगले प्रश्न की ओर। गोपुरम का संबंध है, गोपुरम का संबंध है मंदिरों से, ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल याद रखिएगा। आईने ए अकबरी कितने भाषा में विकसित है? तो दोस्तों यह हो जाएगा पांच। आईने ए अकबरी कितने भागों में विभाजित है? तो पांच भागों में विभाजित है। तो चलते अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न है आपका, अकबरनामा की रचना किसने की थी? अकबरनामा की रचना किसने की थी? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही है, अबुल फजल ने। तो चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न है कि कुतुब मीनार का निर्माण किसने शुरू किया था? कुतुब मीनार का निर्माण किसने शुरू किया था? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा कुतुबुद्दीन ऐबक ने। और पूरा किसने किया? इल्तुतमिश ने पूरा किया और शुरू किया था कुतुबुद्दीन ऐबक ने। तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल है, सही है, कुतुबुद्दीन ऐबक। तो चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। देखिए प्रश्न है आपका उनतीस नंबर, उनतीस नंबर प्रश्न है कि औरंगजेब ने अपने जीवन का अंतिम भाग बिताया। औरंगजेब ने अपने जीवन का अंतिम भाग बिताया, कहाँ बिताया था? तो दक्षिण भारत में बिताया था। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन मुगल बादशाह आलमगीर के नाम से जाना जाता है? निम्नलिखित में कौन मुगल बादशाह आलमगीर के नाम से जाना जाता है? तो औरंगजेब होगा, ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न देखिए, पानीपत का प्रथम युद्ध किस वर्ष हुआ था? यह क्वेश्चन दोस्तों हर साल पूछे जाते हैं और इस साल भी पूछे जाएंगे। पानीपत का प्रथम युद्ध किस वर्ष हुआ था? तो 1526 ईस्वी में हुआ था। अगला प्रश्न देखिए, दीन ए दीन ए को क्या है? तो इस दामिन ए, सॉरी दोस्तों, दामिन ई को क्या है? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है, भूभाग, भूभाग। अगला प्रश्न देखिए, संथाल विद्रोह का नेता कौन था? संथाल विद्रोह का नेता कौन था? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा सिद्धो। अगला प्रश्न देखिए, लॉर्ड कॉर्नवालिस, कॉर्नवालिस कौन बना? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही है, सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी में। प्रश्न है अठारह सौ संतानवे का विद्रोह आरंभ हुआ, तो अठारह सौ संतानवे का विद्रोह आरंभ हुआ था मेरठ से दस मई, दस मई को। अगला प्रश्न है, गेटवे ऑफ इंडिया का निर्माण कब हुआ? तो गेटवे ऑफ इंडिया का निर्माण हुआ है दोस्तों, तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही, उन्नीस सौ ग्यारह ईस्वी में। अगला प्रश्न है, ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना कब हुई? ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना कब हुई? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा सोलह सौ ईस्वी में हुआ था ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना। प्रश्न है, जलियांवाला बाग हत्याकांड किस वर्ष हुआ? तो तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी में हुआ। जलियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ? तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी में हुआ। डांडी किस राज्य में स्थित है? डांडी किस राज्य में स्थित है? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है दोस्तों, गुजरात में। अगला प्रश्न है, गांधी जी ने असहयोग आंदोलन किस वर्ष आरंभ किया? गांधी जी ने असहयोग आंदोलन किस वर्ष आरंभ किया था? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है, उन्नीस सौ बीस ईस्वी में। प्रश्न है, बिहार में चंपारण सत्याग्रह कब शुरू हुआ था? बिहार में चंपारण सत्याग्रह कब शुरू हुआ था? तो उन्नीस सौ सत्रह ईस्वी में हुआ था। उन्नीस सौ सत्रह ईस्वी में बिहार में चंपारण सत्याग्रह शुरू हुआ था। अगला प्रश्न है, पूना समझौता किस वर्ष हुआ था? पूना समझौता किस वर्ष हुआ था? तो पूना समझौता उन्नीस सौ बत्तीस ईस्वी में हुआ था। अगला प्रश्न है कि भारतीय संविधान की प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? भारतीय संविधान की प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा B R Ambedkar, B R Ambedkar. प्रश्न है, भारतीय संविधान के अनुसार संप्रभुता निहित है, तो किसमें है? संविधान में। प्रश्न है, स्वतंत्र भारत के पहले गवर्नर जनरल कौन थे? स्वतंत्र भारत के पहले गवर्नर जनरल कौन थे? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है, सी राजगोपालाचार्य। याद रखिए दोस्तों, स्वतंत्र भारत यानी कि भारत जब आजाद हो गया तो उस समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? तो सी राजगोपालाचार्य, सी राजगोपालाचार्य। अगले प्रश्न की ओर देखिए, भारत छोड़ो आंदोलन कब शुरू हुआ था? भारत छोड़ो आंदोलन कब शुरू हुआ था? तो यह हुआ था उन्नीस सौ बयालीस ईस्वी में। अगला प्रश्न है, संथाल विद्रोह कब हुआ था? तो संथाल विद्रोह हुआ था अठारह सौ पचपन ईस्वी में। संथाल विद्रोह कब हुआ था? अठारह सौ पचपन ईस्वी में। ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना कब हुआ था? तो सोलह सौ ईस्वी में हुआ था ईस्ट इंडिया की कंपनी की स्थापना। अगला प्रश्न देखिए, बिहार में चंपारण सत्याग्रह कब शुरू हुआ था? तो बिहार में चंपारण सत्याग्रह शुरू हुआ था उन्नीस सौ सत्रह ईस्वी में। अगला प्रश्न देखिए, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई? तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना जो हुआ है दोस्तों अठारह सौ स्थापक था एम ओ हो। तो दोस्तों ये सभी अच्छे प्रश्न थे जो कि पूछा जा सकता है। अगर आप यहाँ तक देखते हुए आए हैं तो अपने दोस्तों को शेयर जरूर करें और अभी तक आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और आज शाम का जो आंसर शीट मिलाने के लिए भी आइएगा दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।
विक्टोरिया टर्मिनस किस स्थापित शैली का उदाहरण है? तो इस प्रश्न का उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर जो है कि डी, इनमें से कोई नहीं होगा। अगला प्रश्न देखिए, गेटवे ऑफ इंडिया का निर्माण कब हुआ? तो गेटवे ऑफ इंडिया का निर्माण हुआ था 1911 ईस्वी में। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न देखिए तीन नंबर, भारत में रेलवे की शुरुआत कब हुई? तो भारत में रेलवे की शुरुआत हुआ था 16 अप्रैल अठारह सौ तिरपन को। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न देखिए, महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका से भारतवर्ष कब लौटा? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है, 1915 ईस्वी में दक्षिण अफ्रीका से महात्मा गांधी भारतवर्ष लौटा था। अगला प्रश्न देखिए, सविनय अवज्ञात आंदोलन, सविनय अवज्ञात आंदोलन प्रारंभ हुआ था। तो इस प्रश्न का उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है, 1930 ईस्वी में। अगला प्रश्न देखिए, गांधी जी के राजनीतिक गुरु कौन थे? गांधी जी के राजनीतिक गुरु कौन थे? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है, गोपाल कृष्ण गोखले। अगला प्रश्न देखिए, दांडी मार्च से किस आंदोलन की शुरुआत हुआ था? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है, स्वदेशी आंदोलन। अगला प्रश्न देखिए, बिहार में चंपारण सत्याग्रह कब शुरू हुआ? बिहार में चंपारण सत्याग्रह कब शुरू हुआ? तो इस प्रश्न का उत्तर होगा ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है, 1917 ईस्वी में। अगला प्रश्न देखिए, गांधी इरविन समझौता, तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है, 1931 में। गांधी इरविन समझौता कब हुआ था? 1931 ईस्वी में। अगला प्रश्न देखिए, साइमन कमीशन भारत कब आया? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है, 1928 ईस्वी में। प्रश्न है ग्यारह नंबर, निम्न में से किसने मोहनजोदड़ो की उत्खनन की? तो इस प्रश्न का उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही है, राखालदास बनर्जी। प्रश्न है, किस धातु का ज्ञान सिंधु घाटी के वासियों को नहीं था? किस धातु का ज्ञान सिंधु घाटी वासियों को नहीं था? तो लोहा होगा, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है, लोहा होगा। अगला प्रश्न है, एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना की थी? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाए आपका विलियम जोन्स ने किया था, ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही है। प्रश्न है, हड़प्पा किस नदी के किनारे स्थित है? तो हड़प्पा जो है कि रावी नदी पे है, ऑप्शन नंबर डी इसका भी सही है। अगला प्रश्न देखिए, कलिंग की लड़ाई कब लड़ी गई? कलिंग की लड़ाई कब लड़ी गई? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है, दो सौ इकसठ ईसा पूर्व। अगला प्रश्न है, अशोक किस वंश का राजा था? अशोक किस वंश का राजा था? तो मौर्य वंश का था। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही है। प्रश्न है, पाटलिपुत्र के संस्थापक कौन थे? तो पाटलिपुत्र के संस्थापक थे उदयन। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न है, मुद्राक्ष किसकी रचना थी? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है, विशाखा दत्त। अगला प्रश्न देखिए, समुद्रगुप्त की तुलना किससे की जाती है? तो समुद्रगुप्त की तुलना किया जाता है सिकंदर से। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है। दोस्तों आप मिलाते चलिए, ये एच नंबर सेट है। अगला प्रश्न देखिए, बौद्ध का जन्म हुआ था, बुद्ध का जन्म कहाँ हुआ था? तो बुद्ध का जन्म हुआ था ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है, लुम्बिनी में। बुद्ध का जन्म कहाँ हुआ था? लुम्बिनी में हुआ था। अगला प्रश्न है, सलीम चिश्ती की दरगाह कहाँ अवस्थित है? सलीम चिश्ती की दरगाह कहाँ अवस्थित है? तो ये आगरा में है। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है। प्रश्न है, भक्ति आंदोलन का उत्तर भारत में आरंभ किसने किया था? भक्ति आंदोलन का उत्तर भारत में आरंभ किसने किया था? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है, रामानंद ने। अगला प्रश्न है, संत कबीर का जन्म कहाँ हुआ था? तो संत कबीर का जन्म हुआ था वाराणसी में। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न है, भारत आने वाला पहला यूरोपियन कौन था? भारत आने वाला पहला यूरोपियन कौन था? तो इस प्रश्न को आप सभी भी लगाए होंगे, पुर्तगाली। अगला प्रश्न देखिए, प्लोसी की लड़ाई कब हुई थी? प्लोसी की लड़ाई कब हुई थी? तो प्लोसी की लड़ाई हुआ था सत्रह सौ चौसठ ईस्वी में। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही है। प्रश्न है, अस्थायी बंदोबस्त किसने लागू किया था? प्रश्न है, अस्थायी बंदोबस्त किसने लागू किया था? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है, कॉर्नवालिस ने। अगला प्रश्न देखिए, लक्ष्मीबाई कहाँ की रानी थी? लक्ष्मीबाई कहाँ की रानी थी? तो झांसी की थी। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न देखिए, वीर कुंवर सिंह कहाँ का रहने वाला था? वीर कुंवर सिंह कहाँ का रहने वाला था? तो Bihar Jagdishpur. Option number C बिल्कुल सही है। प्रश्न है, महात्मा गांधी द्वारा शुरू किया गया पहला जन आंदोलन कौन सा था? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका option number C B, sorry दोस्तों बी बिल्कुल सही है, असहयोग आंदोलन। अगला प्रश्न देखिए, 1916 में हुए भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के लखनऊ अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही है, इनमें से कोई नहीं। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न है, माई एक्सपेरिमेंटिक विद ट्रूथ किसकी आत्मकथा है? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा इकतीस नंबर का आपका ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है, महात्मा गांधी। इस प्रश्न का उत्तर महात्मा गांधी होगा। अगला प्रश्न देखिए, सर की उपाधि किसने वापस की थी? सर की उपाधि किसने वापस की, वापस किया था? तो यह क्या था? रविन्द्रनाथ टैगोर ने। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है। प्रश्न है, 1919 के अधिवेशन को क्या कहा जाता है? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है, तैंतीस नंबर का भी बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न देखिए, 24 जनवरी 1950 को संविधान सभा के कितने सदस्यों ने संविधान पर हस्ताक्षर किए थे? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है, दो सौ चौरासी। अगला प्रश्न है, कैबिनेट मिशन के सदस्य थे, तो कैबिनेट मिशन के सदस्य कितने थे? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका इनमें सभी, इनमें सभी थे कैबिनेट मिशन के सदस्य, ये तीनों था। तो अगला प्रश्न देखिए, भारतवर्ष किस वर्ष गणतंत्र बना? भारत किस वर्ष गणतंत्र बना? तो 1950 को गणतंत्र बना और उन्नीस सौ सैंतालीस को देश आजाद हुआ था, स्वतंत्र हुआ था। उन्नीस सौ बावन पहला आम चुनाव हुआ था। अगला प्रश्न देखिए, तो इस प्रश्न का उत्तर है आपका ऑप्शन नंबर बी। भारतवर्ष का अंतिम वायसराय कौन है? भारतवर्ष का अंतिम वायसराय कौन है? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा Lord Mountbatten, option number A बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न देखिए, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा अठारह सौ पचासी ईस्वी में। अगला प्रश्न देखिए, स्वतंत्र भारत के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? स्वतंत्र भारत के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही है, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, जो कि बिहार का रहने वाला था। अगला प्रश्न देखिए, जय हिंद का नारा किसने दिया था? सुभाष चंद्र बोस ने दिया था। जय हिंद का नारा किसने दिया था? सुभाष चंद्र बोस ने। अगला प्रश्न देखिए, हड़प्पा सभ्यता किस युग की सभ्यता है? तो हड़प्पा सभ्यता कांस्य युग की सभ्यता है। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है, कांस्य युग। अगला प्रश्न देखिए, मोहनजोदड़ो का शाब्दिक मतलब है? मोहनजोदड़ो का शाब्दिक मतलब है मृत्तिकाओं का टीला। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न देखिए, भारतीय पुरातत्विक का पिता किसे जा, किसे कहा जाता है? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है, अलेक्जेंडर कनिंघम।
ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न देखिए, हड़प्पा का उत्खनन किया था? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है, आर डी बनर्जी ने। चालीस नंबर का बी बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, कालीबंगन कहाँ है? तो यह गुजरात राजस्थान में, सॉरी दोस्तों राजस्थान में, ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही है, राजस्थान में है। अगला प्रश्न देखिए, पाटलिपुत्र नगर की स्थापना किस नदी के संगम पर की गई थी? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही है, गंगा सोना पुनपुन। अगला प्रश्न देखिए, भारतीय इतिहास का कौन सा काल स्वर्ण काल के नाम से जाना जाता है? तो इस प्रश्न का उत्तर आ जाएगा ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है, मौर्य काल के। प्रश्न है, वेदों की संख्या कितनी होती है? तो वेदों की संख्या होता है दोस्तों चार, और वेदांगों की संख्या होता है छः, पुराणों की संख्या होता है अठारह। तो इस प्रश्न का उत्तर था आपका ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न देखिए, मौर्य साम्राज्य का प्रथम शासक कौन था? मौर्य साम्राज्य का प्रथम शासक कौन था? तो चंद्रगुप्त मौर्य था। द्रौपदी किसकी पत्नी थी? तो द्रौपदी युधिष्ठिर का था, भीष्म का था, अर्जुन का था, यानी इनमें सभी। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही है, इनमें सभी। प्रथम बौद्ध संगीत कहाँ हुई थी? प्रथम बौद्ध संगीत कहाँ हुआ था? तो इस प्रश्न का उत्तर आएगा ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है, राजगीर में। श्वेतांबर और दिगंबर किस धर्म से संबंधित है? तो जैन धर्म से संबंधित है, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है। प्रश्न है तिरपन नंबर, सांची का स्तूप किस धर्म से संबंधित है? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है, बौद्ध धर्म से संबंधित है। अगला प्रश्न देखिए, शेरशाह ने किस मुगल सम्राट को हराया था? शेरशाह ने किस मुगल सम्राट को हराया था? तो ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है, हुमायूं को हराया था। अगला प्रश्न देखिए, जहांगीर का शासनकाल क्या था? जहांगीर का शासनकाल क्या था? तो ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही है, सोलह सौ पाँच से सोलह सौ सत्ताईस ईस्वी। अगला प्रश्न देखिए, सुलह ए कुल का शाब्दिक मतलब है? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है, शांति। प्रश्न है, पंद्रह सौ छप्पन में पानीपत की दूसरी लड़ाई में अकबर ने किसे हराया था? इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है, हेमू को हराया था। अगला प्रश्न देखिए, जीतल क्या था? तो जीतल एक सिक्का था जो कि चांदी का था, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है, सिक्का था जीतल। ताजमहल का निर्माण किसने करवाया? ताजमहल का निर्माण किसने करवाया? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही है, शाहजहां ने। कुरुक्षेत्र का युद्ध किसने जीता? कुरुक्षेत्र का युद्ध किसने जीता था? तो पांडव ने जीता था, पांच भाई पांडव। अगला प्रश्न है, गंगा पुत्र किसे कहा जाता है? गंगा पुत्र किसे कहा जाता है? भीष्म को कहा जाता है, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है। प्रश्न है, महात्मा बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति कहाँ हुई थी? तो महात्मा बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति हुआ था बोध गया में।
प्रश्न है, स्पुत संबंधित है, तो स्पुत संबंधित किससे है? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है, बौद्ध धर्म से। महावीर का जन्म कहाँ हुआ था? तो महावीर का जन्म हुआ था कुंडलवन वैशाली में। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है। अकबर का वित्त मंत्री कौन था? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है, टोडरमल। अकबरनामा की रचना किसने की थी? तो अकबरनामा का रचना किया था अबुल फजल ने। प्रश्न है, दिल्ली में दिल्ली से दौलताबाद किस शासक ने राजधानी परिवर्तित की थी? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है, मोहम्मद बिन तुगलक ने। ताजमहल किस नदी के किनारे स्थित है? तो ताजमहल यमुना नदी के किनारे स्थित है। भारत का अंतिम मुगल सम्राट कौन था? भारत का अंतिम मुगल सम्राट कौन था? Bahadur Shah Zafar. Option number D बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न है, भारत में मुगल वंश का संस्थापक कौन था? तो भारत में मुगल वंश का संस्थापक था बाबर। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है। देखिए प्रश्न है, तहकीक ए हिंद किसकी यात्रा का वितरण है? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका, तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है, अलबरूनी। अगला प्रश्न है, इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना कब हुई थी? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा 1600 ईस्वी में हुआ था इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न है, संताल विद्रोह कब हुआ था? संताल विद्रोह हुआ था 1855 ईस्वी में। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही है। प्रश्न है, किस गवर्नर जनरल ने महलवाड़ी व्यवस्था को लागू किया था? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है, लॉर्ड वेटिंग ने। अगला प्रश्न देखिए, संथाल विद्रोह का नेता कौन था? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा सिद्धू कन्नू, यानी ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न है, डक, डक्कन डंग आयोग का गठन कब किया गया था? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है, 1875 ईस्वी में। अगला प्रश्न देखिए, रानी लक्ष्मीबाई को किस नाम से जाना जाता है? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका मनु, छबीली, मानकनिक, यानी इनमें सभी। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही है, इनमें सभी होगा। अगला प्रश्न देखिए, अवध में अठारह सौ संतानवे की क्रांति का नेतृत्व किसने किया था? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है, लक्ष्मीबाई। अगला प्रश्न है, अठारह सौ संतानवे के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है, कैनिंग। अगला प्रश्न देखिए, अठारह सौ संतानवे की क्रांति का तत्कालीन कारण क्या था? तो अठारह सौ संतानवे का तत्कालीन कारण था चर्बी वाले कारतूस, चर्बी वाली कारतूस। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न देखिए, शेरे ए पंजाब के नाम से किसे जाना जाता है? तो शेरे ए पंजाब के नाम से जाना जाता है लाला लाजपत राय को। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न देखिए, नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने उन्नीस सौ उनचालीस में किस पार्टी का गठन किया था? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही है, फॉरवर्ड ब्लॉक का। अगला प्रश्न है, चौदह नवंबर किनका जन्म दिवस है? चौदह नवंबर किनका जन्म दिवस है? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है, पंडित जवाहरलाल नेहरू का। अगला प्रश्न है, कैबिनेट मिशन भारत कब आया था? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही है, 1946 ईस्वी में। कैबिनेट मिशन भारत कब आया था? 1946 ईस्वी में। अगला प्रश्न है, मुस्लिम लीग की स्थापना कब हुई थी? तो मुस्लिम लीग की स्थापना हुआ था 1906 ईस्वी में। अगला प्रश्न देखिए, बंगाल का विभाजन कब हुआ था? तो बंगाल का विभाजन हुआ था 1905 ईस्वी में। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न देखिए, जय जवान जय किसान का नारा किसने दिया था? तो इस प्रश्न का उत्तर आएगा ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है, लाल बहादुर शास्त्री। अगला प्रश्न देखिए, भारत का राष्ट्रगान कौन सा है? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है, जनगण मन अधिनायक। अगला प्रश्न देखिए, डॉक्टर डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का जन्म हुआ था, तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है, जीरादाई। अगला प्रश्न देखिए, भारत का संविधान लागू हुआ, भारत का संविधान लागू हुआ तो ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है, 26 जनवरी 1950 को। अगला प्रश्न देखिए, हम्पी नगर किस साम्राज्य से संबंधित है? तो यह विजयनगर साम्राज्य से संबंधित है, ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न देखिए, विजयनगर साम्राज्य की स्थापना कब हुई थी? तो विजयनगर साम्राज्य की स्थापना हुआ था 1336 ईस्वी में, हरिहर एवं बुक्का ने किया था, दोनों भाइयों ने। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न देखिए, अमतोलियाबाद किसने लिखा है? तो इस प्रश्न का उत्तर आ जाएगा कृष्णदेव राय ने। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही है। प्रश्न है चौरानवे नंबर, अंगियर व्यवस्था संबंधित है, तो यह है विजयनगर साम्राज्य से। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है। अलबरूनी किसके साथ भारत आया था? तो इस प्रश्न का उत्तर आ जाएगा ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है। सॉरी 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 दोस्तों, इस प्रश्न का उत्तर आ जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है, गजनवी, मोहम्मद गजनवी के साथ अलबरूनी भारत आया था। ऑप्शन नंबर सी सही है। अगला प्रश्न देखिए, चौथी बौद्ध परिषद किस शासक के काल में हुई थी? चौथी बौद्ध परिषद किस शासक काल में हुई थी? तो ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही है, कनिष्क के शासनकाल में। अगला प्रश्न देखिए, बंगाल में भक्ति आंदोलन का प्रसार किस संत ने किया था? तो चैतन्य महाप्रभु ने किया था। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न देखिए, तलवंडी किसका जन्म स्थल है? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है, नानक, नानक का था। तो चलिए अगले प्रश्न की ओर, बीजक में किसका उपदेश संग्रहित है? तो इस प्रश्न में हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है, कबीरदास। अगला प्रश्न है, कैप्टन हॉपकिंस किस मुगल शासक के दरबार में आया था? तो इस प्रश्न का उत्तर आ जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है, जहांगीर के दरबार में।
कि सिंधु सभ्यता का कौन सा स्थल मृतकों का टीला कहलाता है? कहलाता होगा यहाँ पे दोस्तों। तो सिंधु सभ्यता का कौन सा स्थल मृतकों का टीला कहलाता है? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है, मोहनजोदड़ो। मोहनजोदड़ो को मृतकों का टीला कहा जाता है। अगला प्रश्न देखिए, भारतीय पुरातत्विक का पिता कहलाता है। भारतीय पुरातत्विक का पिता कहलाता है तो कनिंघम, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है, कनिंघम कहलाता है। अगला प्रश्न है आपका कि सिंधुवासी निम्न धातु उपयोग नहीं करते थे, तांबा, लोहा, सोना, कसा। तो इन चारों ऑप्शन में से कौन सा धातु प्रयोग नहीं करते थे, यानी उसके बारे में जानता ही नहीं था, तो वह हो जाएगा आपका लोहा। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है। सिंधुवासी निम्न धातु का उपयोग नहीं करते थे, लोहा, लोहा। अगला प्रश्न है आपका, प्रश्न है सिंधु सभ्यता नर्तकी की मूर्ति कहाँ से मिली है? सिंधु सभ्यता में नर्तकी की मूर्ति कहाँ से मिली है? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है, मोहनजोदड़ो से। अगला प्रश्न है, किसने भारत में सर्वप्रथम स्वर्ण सिक्के जारी की? तो भारत ने सबसे पहले किसने सोना का सिक्के जारी किया था? तो हिंद यूनानी, हिंद यूनानी ने जारी किया था। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है। भारत में सर्वप्रथम स्वर्ण सिक्के किसने जारी, जारी किए थे? हिंद यूनानी ने किए थे। ऑप्शन नंबर बी सही है। अगला प्रश्न है, शक संवत का आरंभ किसने किया? शक संवत का आरंभ किसने किया? तो कनिष्क ने किया। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही है, कनिष्क ने किया था। अगला प्रश्न है, किसने भूमि अनुदान की प्रथा आरंभ की? किसने भूमि अनुदान की प्रथा आरंभ की, यानी भूमि को दान में देना किसने आरंभ किया? तो सातवाहन वंश ने, यानी सातवाहन शासक ने किया था। याद रखिएगा, सातवाहन ने। अगला प्रश्न है, मनुस्मृति की रचना काल है। मनुस्मृति की रचना काल है, तो इस प्रश्न का उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है, 200 ईसा पूर्व से 200 ईस्वी। मनुस्मृति की रचना काल है 200 ईसा पूर्व से 200 ईस्वी। अगला प्रश्न है आपका, मृच्छकटिकम रचना है। मृच्छकटिकम रचना है, तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा क्षुद्रक की। ऑप्शन नंबर बी सही है। अगला प्रश्न है, चै-, चैत्या क्या है? चैतन चैत्या क्या है? तो चैत्या है पूजा स्थल। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही है। ये प्राचीन काल का बात है दोस्तों, उसमें पूजा स्थल को चैत्या कहा जाता था, चैत्य कहा जाता था। अगला प्रश्न है आपका, बारह अंग संबंधित है, तो ये किससे संबंधित है? इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका जैन धर्म से। ऑप्शन नंबर बी सही है। अगला प्रश्न है, संगम साहित्य की रचना हुई, संगम साहित्य की रचना हुई, तो इस प्रश्न का उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है, दक्षिण भारत में। संगम साहित्य की रचना कहाँ हुई है? दक्षिण भारत में। अगला प्रश्न है, सातवाहनों का सबसे महान शासक कौन थे? सातवाहनों का सबसे महान शासक कौन थे? तो इस प्रश्न का उत्तर होगा ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है, गौतमीपुत्र शातकर्णी। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न है, अकबरनामा की रचना किसने की? अकबरनामा की रचना किसने की? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा Abul Fazal, option number D बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न देखिए, अकबर का वित्त मंत्री कौन था? अकबर का वित्त मंत्री कौन था? तो इस प्रश्न का उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है, टोडरमल। अगला प्रश्न है, मुगल कालीन चित्रकला किसके काल में चरम उत्कर्ष पर पहुंची? यानी मुगल कालीन समय में, यानी कि मुगल कालीन चित्रकला के समय में सबसे यानी कि सबसे आगे उत्कर्ष सीमा पर पहुंचा, तो कौन सा पहुंचा? इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है, जहांगीर। जहांगीर जो है कि मुगल काल में जहांगीर जो राजा था वह चित्रकला में सबसे आगे रहा। अगला प्रश्न है आपका, लाडली लाडली बेगम किसकी पुत्री थी? लाड लाडली बेगम किसकी पुत्री थी? तो इस प्रश्न का उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है, नूर जहां की। अगला प्रश्न है, दिल्ली में चांदनी चौक का निर्माण किसने करवाया? दिल्ली में चांदनी चौक का निर्माण किसने कराया? तो इस प्रश्न का उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है, जहां आरा ने। जहां आरा ने दिल्ली में चांदनी चौक का निर्माण करवाया था, जहां आरा ने। अगला प्रश्न है, भारत की अंतिम मुगल सम्राट कौन था? भारत की अंतिम मुगल सम्राट कौन था? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा Bahadur Shah Zafar, option number D बिल्कुल सही है। भारत का अंतिम मुगल सम्राट कौन था? बहादुर शाह जाफर। अगला प्रश्न है, गोपुरम से आप क्या समझते हैं? गोपुरम से आप क्या समझते हैं? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है, मंदिर का प्रवेश द्वार, मंदिर का प्रवेश द्वार। अगला प्रश्न है, तेनालीराम का संबंध किस राज्य वंश से है? तेनालीराम का संबंध किस राज्य वंश से है? तो इस प्रश्न का उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है, विजयनगर। तेनालीराम का संबंध किस राजवंश से था? विजयनगर से है। अगला प्रश्न है, वल्लभ वल्लभाचार्य का जन्म कहाँ हुआ था? वल्लभाचार्य का जन्म कहाँ हुआ था? तो इस प्रश्न का उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है, वाराणसी में। अगला प्रश्न है, बंगाल के प्रसिद्ध संत कौन थे? बंगाल के प्रसिद्ध संत कौन थे? तो इस प्रश्न का उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है, चैतन्य महा चैतन्य महाप्रभु। चैतन्य महाप्रभु कहाँ के प्रसिद्ध संत थे? बंगाल के। अगला प्रश्न है, सुल्तान उल हिंद किसे कहा गया है? सुल्तान उल हिंद किसे कहा गया है? तो इस प्रश्न का उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है, Khwaja Moinuddin Chishti. Khwaja Moinuddin Chishti, option number A सही है।
अगला प्रश्न देखिए, यात्रियों का राजकुमार किसे कहा गया है? यात्रियों का राजकुमार किसे कहा गया है? तो हैनसोंग को कहा गया है। यात्रियों का राजकुमार किसे कहा गया है? हैनसोंग को। ऑप्शन नंबर बी सही है, हैनसोंग को यात्रियों का राजकुमार कहा गया है। अगला प्रश्न देखिए, कैप्टन हॉपकिंस किस मुगल शासक के दरबार में आया था? कैप्टन, कैप्टन हॉपकिंस किस मुगल शासक के दरबार में आया था? तो इस प्रश्न का उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है, जहांगीर के दरबार में कैप्टन हॉपकिंस आया था। अगला प्रश्न है, जोतादर प्रायः कहाँ रहते थे? जोतादर प्रायः कहाँ रहते थे? तो इस प्रश्न का उत्तर होगा गांव में। ऑप्शन नंबर ए सही है। अगला प्रश्न है, अस्थाई बंदोबस्त में भूमि का स्वामी किसे माना गया था? अस्थाई बंदोबस्त में भूमि का स्वामी किसे माना गया था? तो इस प्रश्न का उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है, जमींदार को। अगला प्रश्न है, अवध के साथ वे वेलेजली ने सहायक संधि कब किया? तो इस प्रश्न का उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है, 1801 ईस्वी में। अगला प्रश्न है, अठारह सौ सत्तावन का सिपाही विद्रोह कहाँ प्रारंभ हुआ था? तो इस प्रश्न का उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है, अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह हुआ था दिल्ली मेरठ से। ऑप्शन नंबर सी सही है। अगला प्रश्न है, अठारह सौ सत्तावन में बिहार में विद्रोहियों का नेतृत्व किसने किया था? अठारह सौ सत्तावन में बिहार में विद्रोहियों का नेतृत्व किसने किया था? तो इस प्रश्न का उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है, वीर कुंवर सिंह, वीर कुंवर सिंह। अगला प्रश्न है, पलोसी किस राज्य में स्थित है? पलोसी किस राज्य में स्थित है? तो इस प्रश्न का उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है, बंगाल में। ईस्ट इंडिया कंपनी द्वारा कोलकाता में सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना कब की गई थी? ईस्ट इंडिया कंपनी द्वारा कोलकाता में सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना कब की गई थी? तो इस प्रश्न का उत्तर होगा सत्रह सौ तिहत्तर ईस्वी में। सत्रह सौ तिहत्तर ईस्वी में ईस्ट इंडिया द्वारा कोलकाता में सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना की गई थी। अगला प्रश्न है, भारत की राजधानी कोलकाता की जगह दिल्ली को कब लाया गया? भारत की राजधानी कोलकाता की जगह दिल्ली को कब लाया गया? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है, 1911 में। अगला प्रश्न है, भारत में जनगणना कब प्रारंभ किया गया? भारत में जनगणना कब प्रारंभ किया गया? तो इस प्रश्न का उत्तर होगा अठारह सौ बहत्तर ईस्वी में, ऑप्शन नंबर ए सही है। अगला प्रश्न है, बंगाल विभाजन किस वायसराय ने किया था? तो लॉर्ड कर्जन ने किया था, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है। बंगाल विभाजन किस वायसराय ने किया था? लॉर्ड कर्जन ने किया था। अगला प्रश्न है, सूरत फूट कब हुआ? फूट मतलब अलग, सूरत कब अलग हुआ, सूरत में कब फूट, सूरत फूट कब? तो इस प्रश्न का उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है, 1907 ईस्वी में। सूरत कब फूट पड़ा था, सूरत में कब फूट पड़ा था? 1907 ईस्वी में। अगला प्रश्न देखिए, खिलाफत आंदोलन कब हुआ था? खिलाफत आंदोलन कब हुआ था? तो इस प्रश्न का उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है, 1920 ईस्वी में। अगला प्रश्न है, मुस्लिम लीग ने मुसलमानों के लिए पृथक राष्ट्र की मांग कब की? मुस्लिम लीग ने मुसलमानों के लिए पृथक राष्ट्र की मांग कब की? तो इस प्रश्न का उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है, 1940 ईस्वी में। भारतीय संविधान सभा के प्रारूप समिति का अध्यक्ष कौन थे? भारतीय संविधान सभा के प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। तो दोस्तों आप अगर यहाँ तक आए हैं तो वीडियो को आप इसी तरह से डेली देखें। हम आपके लिए बहुत अच्छे अच्छे ऑब्जेक्टिव प्रश्न ला रहे हैं जो कि आपको Bihar Board Inter Pariksha में ऑब्जेक्टिव पे अच्छा नंबर आएगा, तभी आपका चार सौ साढ़े चार सौ से ज़्यादा अंक आएगा, क्योंकि ऑब्जेक्टिव एक से होगा तो एक नंबर मिलेगा पक्का एकदम। तो चलते हैं, फिर कल मिलेंगे आपसे अगले सेट लेकर के। जय हिंद, जय भारत।